मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ जी बिल्कुल कल मैंने जानकरे दीती फिर दोरा देता हूँ सोया दीन में प्रोटीन बहुत है यह आपने बहुत बार सुना होगा लेकिन जो प्रोटीन है उसको पचाने के लिए एंजाइम एक लगता है, वो एंजाइम उनुष्य के शरीर में नहीं बनता, वो एंजाइम पूरे ब्रह्मांड में सिर्फ दूकर के शरीर में बनता, तो दूकर अगर सोया जिन खाएगा तो उसको हजब हो जाएगा, दूकर ह बाकी है जो सोयावीन को पचा सकता है बाकी कोई नहीं पचा सकता है इसलिए यूरोप के देशों में डूकरों को सोयावीन खिलाए जाता है फिर वो डूकर का मास वहां के लोग खाते है कि सूरिफूल का चल सकता है सूर्फूल का टेल चल सकता लेकिन आप जिस छेत्र में रहते हैं इस भौबालिक परिस्थिती के हिसाब से सबसे अच्छा तेल है वो शेंघा का है मुंफली का तेल आपके लिए सबसे अच्छा है आप जहां रहते हैं यह इलाका है यहां थोड़ी हवा खुश्क है नमी वाला इलाका हो तो वहाँ पर यह तेल बहुत अच्छा होता सूरज मुखी वाला लेकिन आप ऐसे इलाके में नहीं रहते हैं नमी बहुत है यहां की हवामत खुश्की है सूखा पंजादा तो इसलिए मुंफली का तेल आपके लिए सबसे अच्छा है और दूसरे नमबर पर सबसे अच्छा तेल आपके लिए है वो तिल का है तिल का आप खा सकते हैं तो बहुत अच्छा है नहीं तो मुझे एक जानका ही तो छूट गई आपको बताने के लिए वो चरग सहिता की नहीं है सुशुरूप की भी नहीं है बादबट की भी नहीं है वो जीवन विवार में से समझ में आई हुई बात है वो यह है कि आप भरने जो खाना बनाते हैं उसके यह तेल इस्तेमाल करते हैं तो यह दिपावन तेल इस्तेमाल मस करें क्योंकि हमने जब डिपावन तेलों को प्रयोक्षाला में परिक्षन करवाया तो पता चबा कि वो इतने खराब हैं उसमें इतने केमिकल हैं जिनकी आपको कल्प नहीं नहीं जिए और ये डिपावन तेल ज्यादा बड़ा कारण है फिर्देगाद के लिए आपके सामने ये क परिवर्तर किया अपने जिन्दगी डिपावन तेल खाना इन्होंने बड़ कर गिया शुद्ध तेल खाना शुरू किया और उसके बात इन्होंने लिटिट प्रोफांड चेक कराया तो इनका जो खड़ाब पॉलेस्वां था वो कम हो गया और जो अच्छा पॉलेस्वां यह जो इंपेलियो परिणाम आया वह भारत में सेफरों लोग भी यही बात करते हैं कोई कैजे कि जब से दिब्बाबन तेल खाना उनक्या तक्निफ पहले से कब होगे तो आप शुद्ध तेल खाईए दिब्बन बंद तेल मत लाइए शुद्ध तेल खाईए तो आपो ल जाएगा दमतरी में आप शुद्ध तेल कोई कभी नहीं आना लाइए आप हमेशा यह याद रखिए तेल कोई भी खाईए दिब्बाबन भीकुल नहीं शुद्ध ही तेल खाईए और ज्यादा अच्छा तेल जो खाने को है मुंपली का है तिल का है और हमारे घरों में कई सुर्ण मुखी का तेल कभी निमत खाईए क्योंकि सोयावीन और सुर्ण मुखी का तेल मनुष्य के खाने के लिए नहीं दोनों ही तेल का वो जिस पर वो पचने की क्रिया शुरू होती है वो मनुष्य शरीर से उंचा है हमारे शरीर का नॉर्मल जो बाड़े टंप्रेचर सुर्ण मुखी का तेल है इसको डाइजेस वोने के लिए 40 डिग्री 42 लगता उतना गंटेचर शविर में कभी भिलिल होता बीमार होने को छोड़ता तो इसलिए सोयावीन अच्छा तेल नहीं आपके लिए सोयावीन अच्छा तेल है सूर खेले सूर होते ना इनको भरकुर प्रोटीन की पूजा में सोयावीन रखते हैं और प्रोटीन की पूजा में सोयावीन रखते हैं अच्छा है सोयावीन रखते हैं बगवान की पूजा में उड़क की डाल रखते हैं मुं की डाल रखते हैं मसूल की डाल रखते हैं अरेयर की डाल रखते हैं चली की डाल रखते हैं सोयावीन डाल कभी भी भी नहीं रखते हैं ये रहने माझे खा सकते हैं हमारे ली ये बहुती नहीं पणेर सोवाजिन का मत खाय दूद्का इक पणेर खाये करना खायने के इकनी देर पेहले पानी किसे हैं और फैसलगे ये पहले दा तो अच्छा तो खाना खाने के 20 मिनट पहले आप बढ़के पानी को सकते, 20 मिनट करें, कितना भी चाहें उतना पानी को सकते गेहू के साथ सोयवीं के साथ चले को मिला के खाये, सोयवीं की बिल्कुल जरुदर्थ, चना और गेहू बेस्ट कॉम्बिनेशन किसी दो मिल्मत खाये, उस सोयवीं को पचाने के लिए जो शरीम में लगता है ना इंजाएंग, वो है नहीं हमाने लिए, वो सिर्फ सुर के शरीम है, मनश में है यहीं नहीं, तो खाने सुर्थ फाइवालीं पचेगा है नहीं, बेगार वेस्ट जानवारे, चना खाये, की ताकत भोड़े भी पानी जाती है, और हर ताकत को भोड़े से ना पाजाता है, होर्स पोवर्स, आप चना खाये ला, बल्कुल,